हमारे जीवन की असली समस्या क्या है? असली दुख क्या है? हमारे जीवन का असली दुख है कि हम समझें कि हम बार बार जन्म क्यों ले रहे हैं? बार बार हमारी मृत्यू क्यों हो रही है? जन्म, मृत्यू, जरा, व्याधी, दुख, दोशान, दर्शनम जो बुद्धिमान लोग होते हैं, वो देखते हैं कि ये चार चीजें क्यों हो रहे हैं जन्म, मृत्यू, बीमारी, बुढ़ापा, जरा यानि बुढ़ापा, जन्म, मृत्यू और व्याधी यानि तकलीफ, दुख, बीमारियां इसका जो दर्शन करता है, जो इसको समझता है जनमरित्यों, बुढ़ापा और बीमारी क्यों हो रही है इस बात को जो समझता है वो बुद्धिमान व्यक्ति है ये भगवान भगवत गीता में बता रहे हैं भगवत गीता का श्लोग है, तेरहवे अध्याय का नवा नंबर श्लोग है तो असली समस्या हमारे जीवन की है तीन ये तीन तकलीफे हैं जिनको हमें समाप्त करना है तीन तरीके की समस्या आती है या दुख आता हमारे जीवन में इसे त्री ताप भी कहते हैं त्री ताप यानि तीन ताप आधि दैविक, आधि भौतिक और आध्यात्मिक जो देवतागण हमें तकलीफ देते हैं उसे कहा जाता है आधि दैविक अर्थात भुकंप हो जाना, बाढ़ आ जाना, सुखा पढ़ जाना, तुफान आ जाना और इस प्रकार से बहुत सारे लो होता है, यह देवताओं के दौरा दिया गया कश्ट है, आधि भौतिक जो दूसरे जीवात्मा हमको दुख तकलीफ देते हैं, कोई हमारा पडोसी दे सकता है, कोई हमारे रिष्टेदार तकलीफ दे सकता है, हमारे कोई दूसरे जीव भी हमें तकलीफ दे सकते हैं, जैसे अलग-अलग प्रकार के जीव हैं, तो दूसरे जीव जो हमें तकलीव देते हैं, उसे आधि भौतिक कष्ट कहा जाता है, या ताप कहा जाता है, आध्यात्मिक, आध्यात्मिक वो कष्ट है, जो हमारा शरीर और मन देता है हमें, आत्मा यानि मन भी होता है, शरीर भी होता है और आत्मा भी होता है आध्यात्मिक तो आत्मिक का अर्थ हुआ हमारे मन और शरीर में जो समस्या आती है उसके कारण जो हमें तकलीफ होती है तो ये तीन प्रकार के कष्ट हैं जिनें तृताप कहा जाता है और यही असली समस्या है हमारे जीवन के जिसको हमें सुलजाने की क कोशिश करनी चाहिए।